हरे कृष्णा, राधे राधे। कहा जा रहा है कि इस बार सावन के दो महीने हैं। जब सावन के दो महीने हैं तो शिवरात्रि कौन से महीने में पड़ेगी, पहले महीने में या दूसरे महीने में? आज की वीडियो में हम यही सब जानेंगे। देखिए, इस बार दो सावन हैं। दो सावन किस लिए हैं? क्योंकि इस बार अधिक मास पड़ने वाला है। जब भी अधिक मास पड़ता है तो जिस महीने में पड़ता है वह महीना बढ़कर दो महीने यानी साठ दिन का हो जाता है। इस बार अधिक मास सावन के महीने में पड़ रहा है, इसीलिए सावन का महीना बढ़कर साठ दिन का हो गया है। इस बार सावन के महीने में आठ सोमवार पड़ेंगे। अब बात करते हैं शिवरात्रि की। देखिए, जब भी अधिक मास पड़ता है तब पहले पंद्रह दिन यानी अमावस्या तक जिस महीने का अधिक मास होता है वह महीना चलता है। जैसे अमावस्या तक सावन का महीना चलेगा, फिर अमावस्या के बाद तीस दिनों तक अधिक मास यानी पुरुषोत्तम मास चलेगा और फिर जब पुरुषोत्तम मास समाप्त हो जाएगा फिर से पंद्रह दिन सावन के चलेंगे। तो इसलिए शिवरात्रि पहले पंद्रह दिन यानी सावन के जो पहले पंद्रह दिन हैं उनमें पड़ेगी। सावन का महीना शुरू होगा चार जुलाई को और सावन की शिवरात्रि होगी पंद्रह जुलाई यानी दिन शनिवार को। तो इस भ्रम में आप बिल्कुल भी ना रहें कि पहले सावन के महीने में शिवरात्रि है या दूसरे सावन के महीने में है। सावन का महीना दो महीने तक कहा जाता है, लेकिन बीच में एक महीने का पुरुषोत्तम मास आता है। तो पहले पंद्रह दिन में ही सावन की शिवरात्रि होगी जैसे हर साल होती है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हरे कृष्णा, राधे राधे।